क्या प्रोड्यूसर की चॉइस नहीं है सही? किस तरह से अक्षय कुमार को लेकर आशा थी प्रोड्यूसर Nadiadwala को? किसने लगाई बजट की वाट? हेलो फ्रेंड्स, मैं श्रुति और आप देख रहे हैं आपका अपना बेहतरीन channel Bollygrad Studioz. Hera Pheri 3 के प्रोड्यूसर फिरोज Nadiadwala ने फिल्म को रिस्क में डाल दिया है। क्या उन्होंने चुना हुआ डायरेक्टर यानी कि Farhad Samji और उनका साथ देने आए अहमद खान इतनी बड़ी फ्रेंचाइजी को सक्सेसफुल साबित कर पाएंगे? ऐसे ऑडियंस का कहना है। दरअसल Ahmed Khan as a choreographer भी hera pheri 3 से जुड़ सकते हैं, पर को डायरेक्शन के नाते वो काम करेंगे और डायरेक्टर के तौर पर पहले भी उनका नाम सोचा गया था इस फिल्म के लिए। पर अगर अहमद के डायरेक्शन की बात करें तो वो एक्शन फिल्मों में माहिर हैं, ना कि कॉमेडी फिल्मों में। बीते कुछ सालों में उन्होंने सिर्फ टाइगर श्रॉफ को लेकर एक्शन वाली फिल्में बनाई हैं, जो कि सक्सेसफुल भी नहीं हुई है। सीक्वल्स और रीमेक्स में भी वो नाकामयाब हुए हैं। तो अगर ऐसा ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए तो वो इस कॉमेडी जॉनर के लिए फिट नहीं बैठ रहे। अगर देखा जाए तो भूल भुलैया 2 बनाने वाले अनीस बज़मी या फिर पठान बनाने वाले सिद्धार्थ आनंद, सिर्फ इन्होंने ही प्रूफ कर दिया है कि इंडस्ट्री में सिर्फ वही जॉनर एक्सपर्ट्स हैं। वैसे hera pheri 3 को लेकर जब अक्षय कुमार ना कर रहे थे क्योंकि उन्हें स्क्रिप्ट पसंद नहीं आ रही थी और ना ही मुंह मांगी फीस मिल रही थी, तब प्रोड्यूसर फिरोज Nadiadwala को बहुत बुरा लगा था। फिर भी उन्होंने राइटर टीम से कह दो कहकर दो स्क्रिप्ट्स बनवाई थी, एक अक्षय को फिल्म में लेकर तो दूसरी स्क्रिप्ट लिखी थी kartik aaryan को सोचकर। तब भी Nadiadwala को लग रहा था कि अक्षय कहीं ना कहीं हाँ करेंगे और वो उनका मान रखेंगे। इससे ये साबित होता है कि फिरोज अक्षय की राह देख रहे थे, अक्षय वापस लौटेंगे। इसी वजह से उन्होंने इरोस इंटरनेशनल इस डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी के साथ 35 करोड़ की डील की थी, जिसमें hera pheri 3, आवारा पागल दीवाना 2 और welcome 3 भी शामिल थी। और इन तीनों फिल्मों में उन्होंने अक्षय कुमार को कास्ट करने का फैसला किया। पहले hera pheri 3 का बजट और टीम पूरी तरह से अलग थी। hera pheri का बजट अक्षय कुमार की एंट्री से पहले साल 2015 में 100 करोड़ तय किया गया था, जिसमें जॉन अब्राहम और अभिषेक बच्चन काम करने वाले थे। फिर बहुत सारे बदलाव किए गए और तय किया गया कि फिल्म दिसंबर 2022 को रिलीज होगी, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पर जैसे ही अक्षय कुमार ने फिल्म के लिए हाँ कहा तो बजट बढ़ाना पड़ा। अब अक्षय ने ही 90 करोड़ की मांग की तो 100 करोड़ का बजट कैसे चलेगा? ऊपर से उन्हें प्रॉफिट भी देना है, यानी कि फिल्म के प्रोड्यूसर फिरोज Nadiadwala को 100 करोड़ से बढ़कर अब 150 करोड़ तक का बजट रखना पड़ा है, यानी कि अक्षय ने बजट की पूरी वाट लगा दी। आपका इस पर क्या कहना है? अपनी राय हमें बताइए कमेंट सेक्शन में, और जाते जाते इस वाले वीडियो को कर दीजिए लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और मुझे यानी कि श्रुति को दीजिए इजाजत। नमस्कार।